स्टेटेजी पार्टली प्रोक्टिव पार्टली रियक्टिव हलो दोस्तों आईए अब आगे नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करते हैं हमारा जो टॉपिक है बहुत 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 ज्यादा important topic हमारा partly proactive and partly reactive strategy दरहसल दो तरीके से काम करती है एक proactive और दूसरा reactive proactive का सीधा मतलब समझाओ तो हमें attack करना होता है लेकिन मैं आपको समझाने के लिए word यूज़ कर रहा हूँ आपको word वही यूज़ करने होगे जो आपके module में जो दे रखे तो मैंने आपको बताया कि proactive का मतलब होता है attack करना जैसे example दूज़ तो जीओ जीओ जैसे ही market में आया एटेल वड़ाफोन को साफ कर गया क्योंकि जीओ के पास ऐसी strategy थी ऐसे plans थे जीओ करने मार्केट में आया और एटेल वड़ाफोन जैसे कई सारे टेलिकॉम को साफ कर गया तो इसे ही हम कहता है proactive strategy जिसमें attack किया जाता है proactive strategy को हम plan strategy भी कह सकते हैं जिससे हम company की market position, financial performance and to tackle tackle का मतलब होता है किसी भी चीज का सामना करना मतलब की problems को सामने आते ही उसे हम हल कर पाए ऐसी improvement company में देखने को मिलती है proactive strategy से तो दोस्तो proactive strategy में आपको दो point याद रखने है पहला point कि हम plan strategy के नाम से उसे कह सकते है दूसरा to improve company's market position, financial position and to tackle ये पहली strategy आपकी complete होती है दूसरी strategy के बारे में बात करें तो दूसरी strategy का नाम है reactive strategy reactive strategy का सिंबल सा मतलब बताओ तो हमें defense करना होता है ये फिर से याद दिला दू आपको कि ये मैं आपको सिर्फ सिर्फ समझाने के लिए word use कर रहा हूँ आप वही लिखेंगे जो आपके module में दे रखे रियक्टिव strategy को आप रियक्टिव strategy ही लिखेंगे जैसे कि अगर आपको एक्जमपल दिया जाए तो वही एक्जमपल दूँगा जो आगे दिया था जीओ का जैसे जीओ ने मार्केट में proactive strategy के साथ अटेक किया तो इसी के सा का क्या strategy रहा होगा बताईए प्रोयक्टिव होगा या फिर रियक्टिव होगा रियक्टिव होगा आप सभी जानते हैं क्योंकि इन्हें defense करना होता है जीओ ने जैसे proactive strategy से अटेक किया तो इन्हें defense करना होता है reactive strategy से तो आईए पहले हम यह देख लेते हैं कि reactive strategy में हमें क्य लिखना है प्रोट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट यहां पे अटेक किया जिसे एटेल वड़ा फोन आइडिया जैसे कमपनियों ने रियक्टिव मतलब की रियक्शन दिया तो दोस्तों यहां पे आपको यह दो चीज़े याद रखनी है कि दो तरीके की स्टेटिज आपको देखने को मिलती है प्रोड्टिव और रियक्टिव अब आपके मोडियूल में जो आपको दे रखा है वो आप रीट कर सकते हैं और उसे याद कर सकते हैं मैंने आपको कॉंसेप क्लियर करवा दिया है और दोस्तों एक रिक्वेस्ट आपसे हमेशा रहेगी कि आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं आगे और वीडि परित हो सको जिससे आपको भी फाइदा हो और मुझे भी फाइदा हो